नमस्कार मित्रों, Swara Unacademy Classes पर यहाँ पर हम बात करेंगे सीबीएसई बोर्ड के दसवीं के रिजल्ट के बारे में, जो कि 20 जून को घोषित होने के पूरे के पूरे चांस हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो जो कि सीबीएसई बोर्ड से रिलेटेड है। उससे पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ये पोर्टल पर अपलोड होंगे दसवीं के अंक। सीबीएसई ई परीक्षा का लिंक हुआ एक्टिवेट। इसमें बताया गया केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई की ओर से दसवीं के छात्रों के नंबर ई परीक्षा पोर्टल पर अपलोड किए जाएंगे, यानी जो ई परीक्षा के जो लिंक जारी किया गया उस पर अपलोड कर दिए जाएंगे। और उसके बाद इन्होंने बताया कि जो बोर्ड के स्कूलों के लिए अंक अपलोड करने के लिए लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है, यानी जो इस जो लिंक दिया गया है वो स्कूल के लिए दिया गया है और स्कूल जो है उस लिंक के माध्यम से जाके अपने स्कूल के छात्रों के अंकों को, जो दसवीं के अंक को असेसमेंट के अंक मिलेंगे उन्हें, जो इंटरनल मार्क्स दिए जाएंगे स्कूल की तरफ से, वो मार्क्स अपलोड करेंगे। और फिर अपलोड करने के बाद उन्हें बताया गया है कि पर्टिकुलर जो वेबसाइट है C B S E I T dot in पर उपलब्ध कराया गया है। और इसके बाद ये जो मार्क्स हैं ये सभी स्कूलों को 11 जून तक, यानी बोर्ड की ओर से सभी स्कूलों से 11 जून से पहले बच्चों के अंक ई परीक्षा पोर्टल पर अपलोड कर देने हैं, यानी 11 जून तक ये सारे के सारे मार्क्स सभी छात्रों के अपलोड हो जाएंगे। उसके बाद बोर्ड की ओर से दसवीं के परिणाम जो हैं 20 जून तक घोषित करने की तैयारी की गई है, यानी बोर्ड की ओर से दसवीं की जो परिणाम है वो 20 जून को घोषित करने की बात कही गई है। बोर्ड की ओर से छात्रों के असेसमेंट के लिए हर विषय के लिए 100 अंक तय किए गए हैं, जिसमें 20 अंक इंटरनल असेसमेंट के होंगे और 80 अंक वार्षिक परीक्षा के लिए तय किए गए हैं। इस बार परीक्षा निरस्त किए जाने के बाद वार्षिक अंक, वार्षिक परीक्षा के 80 अंक का असेसमेंट पहले हुई प्री बोर्ड परीक्षा, अर्धवार्षिक परीक्षा, यूनिट टेस्ट के आधार पर तय किया जाएगा। यानी जो मार्क्स आपको 80 मार्क्स मिलने थे उनके क्राइटेरिया इन्होंने डिसाइड कर दिया है कि किस आधार पर जो है दिए जाएंगे। इन्होंने बताया कि जो 80 अंक आपको वार्षिक परीक्षा के दिए जाने थे उन 80 अंक के जो है निर्धारण होगा प्री बोर्ड की जो परीक्षा आपने दी थी उसके आधार पर, अर्धवार्षिक परीक्षा के आधार पर और यूनिट टेस्ट जो आपने दे रखे हैं पिछले साल उन्हीं के आधार पर ये सारे के सारे जो हैं मार्क्स आपको 80 दिए जाएंगे। बाकी 20 मार्क्स जो आपको इंटरनल मार्क्स मिलते हैं वो इसमें ऐड करके टोटल 100 मार्क्स का आपका एक सब्जेक्ट के मार्क्स बन जाएंगे। उसी हिसाब से टोटल दसवीं की जो है मार्क्स यहाँ पर आपको दिए जाएंगे। तो ये थी एक इन्फॉर्मेशन जो आप तक, आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट होगी और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और जो भी सवाल होंगे उसके लिए आप कमेंट करेंगे कमेंट बॉक्स में। तो मिलते हैं अगली इन्फॉर्मेशन के साथ किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।